Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मैं आज आप सभी के लिए बहुत सारी GOOD NEWS लेके आ चुका हूं और आज हमें टेक्निकल अपडेट्स ज़्यादा देखने को मिलेंगे, जहां पे मैं आप सभी को सारे प्रूफ दिखाने वाला हूं कि अभी pi लेजर्स के अंदर क्या चल रहा है, ट्रांजैक्शंस कब कौन से टाइम पे हो रही है, कितने अमाउंट के ट्रांजैक्शंस हो रही है और उसके साथ और भी चीज़ें हैं वेब वन को लेके, वेब टू और वेब थ्री बेसिकली एक काम कैसे करते हैं और pi network इसको यूज़ करके फ्यूचर में किस तरीके से आपको हेल्प करेगा और टेक्नोलॉजी को हेल्प करेगा। ब्लॉकचेन को लेके अपडेट है, एनएफटी कोलैबोरेशंस को लेके अपडेट है और pi network की जो शॉप्स है, रेस्टोरेंट्स है, कैफेज हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर स्टार्ट की जा रही है। लॉकअप्स, pi एक्सप्लोरर और pi ट्रांजैक्शंस को लेके भी अपडेट है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आज की वीडियो के अंदर आप सभी को जानने को मिलेंगी और कुछ सरप्राइजेस भी हैं जो वीडियो के बीच में या एंडिंग में आप सभी को देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, तभी आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके उसको भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको pi के और क्रिप्टो करेंसीज के अपडेट मिलेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ। अब हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। Pi core team has listened to the community and is about to lay out the Pi Network roadmap. अभी जो भी है pi network आप सभी की बातें सुनता है। जैसा कि आप सभी को पता है, जो भी pi एप्लीकेशन क्रिएट कर रहा है वो अपने पाइनियर्स की डिमांड पे क्रिएट कर रहा है। अगर आप उसमें कोई फीडबैक देते हो कि इस एप्लीकेशन में ये खराबी है या ये चीज़ को इम्प्रूव किया जा सकता है या इस वाली एप्लीकेशन को मार्केट के अंदर लाना चाहिए, तो वो सारा कुछ वोटिंग के थ्रू आप सभी के लिए छोड़ देते हैं और आप अपना फीडबैक भी दे सकते हो और उसके बिहाफ पे आपको एप्लीकेशंस मिलती है। और pi network चाहता है कि जो उनकी कम्युनिटी है वो बहुत अच्छी बने और उसके साथ यहाँ पे रोड मैप की बात की जा रही है कि आने वाले टाइम के अंदर हम कैसे कैसे चीज़ों को फॉलो करेंगे और अभी हम कौन सी चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ। जिस तरीके से आप सभी को पता है, इंटरनेट एक ऐसी चीज़ है जिसके थ्रू हर एक कंट्री में एक अलग ही लेवल की ग्रोथ आई है। पहले क्या था, इंटरनेट बहुत एक्सपेंसिव था, बट आज की डेट के अंदर इंटरनेट हर किसी के पास है और ईजिली हम उस चीज़ को अफोर्ड कर सकते हैं। और उसके साथ बताया जा रहा है web one, web two, web three, the revolution of the internet, किस तरीके से चीज़ें चेंज हो रही है। यहाँ पे आप सभी को एक फ़ोटो देखने को मिलेगी जहाँ पे बताया जा रहा है किस तरीके से चीज़ें चेंज हो रही है और कैसे और आगे बढ़ने वाली हैं। दोस्तों जो वेब वन था, बारह तेरह साल पहले की हम बात करें, जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर था, जहां पे याहू वगैरह आप देखते थे और इंटरनेट करके आप देखते थे और भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट सर्च इंजन थे। उस टाइम पे गूगल वगैरह नहीं था प्रॉपरली। द इंफॉर्मेशन इकोनॉमी, उस टाइम पे अगर हमें कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए होती थी तो हम जाके याहू वगैरह पे सर्च करते थे और हमें लिमिटेड आर्टिकल्स देखने को मिलते थे, क्योंकि जो गूगल पे आप आर्टिकल्स वगैरह देखते हो, जो इन्फॉर्मेशन आप देखते हो, वो सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आप हम जैसे लोग ही वहाँ पे पोस्ट करते हैं और उसी के बिहाफ पे आपको वो डिटेल्स वगैरह देखने को मिलती है।
और उस टाइम पे क्या था कि एक रेक्टिफिकेशंस नहीं थी, अगर कोई चीज़ हो चुकी है या कोई चीज़ फिनिश हो चुकी है बट उसको रेक्टिफाई करना होता है, तो अब क्या होता है कि गूगल क्या है, जैसे ही किसी की मान लो डेथ होती है, किसी सेलिब्रिटीज़ की डेथ होती है या कुछ भी होता है, तो वहाँ पे गूगल पे करंटली सारा कुछ अपडेट कर दिया जाता है कि पॉपुलेशंस कितनी है, अभी मार्केट के अंदर शेयर्स को लेके क्या चल रहा है, किसका प्राइस कितना है, सारा कुछ आपको गूगल पे ईजिली देखने को मिलता है। और भी बहुत सारे सर्च इंजन है बट सबसे जो पॉपुलर है अभी हाल फिलहाल के अंदर वो गूगल है। ये वेब वन की बात है। और उसके बाद धीरे धीरे करके वेब टू आया, ठीक है। वेब टू आप सभी के लिए यहाँ पे जो बहुत ही पॉपुलर पॉपुलर आपकी एप्लीकेशंस है, जो कि नंबर वन पे है, यूट्यूब हो गया, गूगल हो गया, फेसबुक, व्हाट्सएप, टिकटॉक भी आपने देखा है, और उसके साथ ट्विटर है, और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जो कि वेब टू के अंदर है। अभी हाल फिलहाल में हम जो एप्लीकेशंस यूज़ कर रहे हैं, ये सारी एप्लीकेशंस बहुत फास्ट है और अभी के टाइम में इसकी जो नीड है हमें बहुत ज़्यादा है और आने वाले टाइम के अंदर हमें इसकी अपग्रेड वर्जन चाहिए होगा, क्योंकि एक टाइम तक कोई भी चीज़ सेट नहीं रह सकती, एक टाइम के बाद इन अ फ्यूचर वो चीज़ें अपग्रेड करनी पड़ती है। उसी चीज़ को बोलते हैं web three. Web three basically एक डिसेंट्रलाइज नेटवर्क है जहां पे आपको सारी जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो बहुत ही फास्ट देखने को मिलेगी। इसके अंदर आप सभी को मेटामास्क देखने को मिलता है, बाइनेंस देखने को मिलता है, pi network देखने को मिलता है, और भी बहुत सारी आप सभी को जो टेक्नोलॉजीज अभी हाल फिलहाल के अंदर हैं और इसका जो एडवांस वर्जन है उसकी यहाँ पे बात की जा रही है। दी टोकन इकोनॉमी, यहाँ पे टोकन इकोनॉमी की बात की जा रही है क्योंकि आज से पहले जो डिसेंट्रलाइज नेटवर्क था इसको कोई भी नहीं जानता था। जब से बिटकॉइन आया उसके बाद पता चला कि जो डिसेंट्रलाइज नेटवर्क है ये कितना ज़्यादा पावरफुल है और अभी के टाइम में इसके थ्रू पहले की हम बात करें तो बहुत ज़्यादा इलीगल वर्क भी हो चुके हैं और अभी भी हो रहे हैं। इलीगल वर्क का मतलब ये है क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज है तो ये गवर्नमेंट के अंडर तो बिल्कुल नहीं है और गवर्नमेंट भी इसको नहीं पकड़ सकती, क्योंकि जब डार्क वेब पे कोई भी ट्रांजैक्शन की जाती है बिटकॉइन के थ्रू, वो ट्रांजैक्शन करोड़ों अरबों की ट्रांजैक्शंस होती हैं और उसका जो रिकॉर्ड होता है किसी के पास भी नहीं जाता। क्योंकि एक सिंपल भाषा में आपको बताऊं, अगर उसने ट्रांसफ़र किया पैसा इंडिया से यूएसए में, तो जो आईपी एड्रेस होता है जिसके थ्रू लोकेशन का पता चलता है, तो वो भी कुछ कुछ सेकंडों में चेंज होती रहती है। कभी वो चाइना में शो करेगा, कभी रशिया में शो करेगा, कभी यूएसए, पाकिस्तान और भी डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस में। तो ये एक बहुत ही अलग नेटवर्क है जहाँ पे एक अलग ही ब्लॉकचेन्स काम करती हैं, टेक्नोलॉजीज काम करती हैं, कोई किसी को ट्रेस नहीं कर सकता और ये बेसिकली इंडिपेंडेंट है। इसी वजह से वेब थ्री बहुत पॉपुलर है और आने वाले टाइम के अंदर इसकी जो डिमांड है बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। और जो भी क्रिप्टो करेंसीज इन सभी चीज़ों को लेके काम कर रही है, आने वाले टाइम के अंदर वो एक बहुत बड़ा बूम करेगी और pi network स्पेशली इसी चीज़ को लेके काम करता है। In the future, all peoples and businesses will use Web3 in their lives unconsciously Because of complicated and decentralise economic problem. क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर आप सभी को देखने को मिलेगा जितने भी बिजनेसमैन हैं, जितने भी लोग हैं, वो वेब थ्री को यूज़ करेंगे। क्योंकि आप खुद सोचो अभी के टाइम में यूट्यूब इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों है? किसी को भी कोई एडवर्टाइजमेंट कराना होता है, किसी भी सॉन्ग का, किसी भी मूवी का प्रमोशन करना होता है या कुछ भी करना होता है, सब लोग यूट्यूब वगैरह पे पोस्ट करते हैं। बट इससे पहले ये चीज़ नहीं थी, ठीक है। बट वो क्या हुआ, एक टाइम के बाद चीज़ें आई। बट अभी क्या है कि हमें लगता है कि सब कुछ ठीक है, बट आने वाले टाइम के अंदर चार साल बाद, पाँच साल बाद जो वेब थ्री है इसका बूम एक बहुत ही तेज़ी से आएगा। और अभी 2023 के अंदर आप सबको पता है कि दो चार साल के अंदर ही क्रिप्टो करेंसी ने कितना पैसा बनाया है और जो सरकार है वो भी इसके थ्रू टैक्सेस और टीडीएस वगैरह काटती है, क्योंकि सरकार को भी पता है कि इससे कितना ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। और इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने भी ई रुपीज़ को लॉन्च किया है और बहुत सारी जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ हैं वो भी क्रिप्टो करेंसीज़ को एक्सेप्ट कर रही है और क्रिप्टो करेंसीज़ को बैंकिंग सिस्टम के अंदर, सीबीडीसी के अंदर ज्वाइन किया जा रहा है। और इनके जो एटीएम मशीन्स वगैरह होती हैं, क्रिप्टो की एटीएम मशीन की मैं बात कर रहा हूँ, तो कुछ कुछ कंट्रीज़ के अंदर, यूएसए के अंदर बिटकॉइन इथीरियम की है जहाँ पे आप विड्रॉल वगैरह कर सकते हो, एड ऑन वगैरह कर सकते हो, ठीक है। Pi network is the best example of web three. यहाँ पे बेस्ट एग्जाम्पल वेब थ्री का जो है pi network बताया जा रहा है। Built on blockchain technology, the Pi Network enables users to transact and interact without involvement of centralized institutions. जो भी बैंकिंग सिस्टम्स होते हैं, जो भी लीगल टर्म्स होती है, उसकी ज़रूरत आपको नहीं है। यहाँ पे डायरेक्ट आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हो और आपको एक भी रुपया एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी टैक्सेस देने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी टीडीएस देने की ज़रूरत नहीं है। बट जैसे ही इंडिया को और भी बहुत सारी कंट्रीज़ को पता लगा कि क्रिप्टो करेंसीज के अंदर बहुत पैसा है, तो उन्होंने भी अपनी कंट्रीज़ के अंदर टैक्सेस को अनेबल कर दिया है, क्योंकि जितने ज़्यादा इसके यूजर्स बढ़ेंगे, जितना आप प्रॉफिट बनाओगे, उसका अच्छा खासा आपको एक तरीके से जो टैक्स होता है, जो टीडीएस होता है, वो गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। और गवर्नमेंट भी इसके बिहाफ पे आपकी सिक्योरिटी के लिए भी काम करेगी, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रिप्टो करेंसीज के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करते, उनको लगता है कि ये बिल्कुल सेफ नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपका पैसा रातों रात करोड़ों करोड़ रुपए बढ़ भी जाता है, करोड़ रुपए डाउनफॉल में भी आता है। बट यहाँ पे जो कंपनी है ना वो, या जो क्रिप्टो है वो भाग सकती है, कोई भी प्रॉपर उसका वो नहीं होता कि ये रह जाएगा या बचा रहेगा, इसीलिए इसको सेफ प्रॉपरली नहीं बोलते। बट अब क्या है, डे बाय डे सारी चीज़ों को इम्प्रूव किया जा रहा है, जिसकी वजह से जो नए लोग हैं वो भी इसके अंदर एंटर कर सके। The decentralise features is line with the concept of web three and can achieve a more fair, transparent and secure interactive environment. यहाँ पे सब कुछ आपको ट्रांसपेरेंट देखने को मिलेगा, सारी चीज़ें आप देख पाओगे। और मैं कुछ इसके आपको एग्जाम्पल के थ्रू दिखाने वाला हूँ, कुछ ट्रांजैक्शंस वगैरह जो कि ऑफिशियली pi network की है, कितने पेमेंट्स के रिगार्डिंग है। It also has the ability of cross chain interoperability and can seamlessly integrate and interact with other blockchain projects. अभी मार्केट के अंदर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं ब्लॉकचेन को लेके, और आप सभी को डिफरेंशिएट समझ में आता होगा कि pi network स्पेशल क्यों है और बाकी सबने ऐसा कुछ क्यों नहीं किया जो pi network ने किया, क्योंकि सबसे बड़ी बात है pi network को आप फ्री में माइन कर सकते हो, ठीक है। This help build an open web three ecosystem allowing different projects and applications to collaborate and share value. तो यहाँ पे बहुत सारी जो अलग अलग क्रिप्टो करेंसीज है, क्रिप्टो एक्सचेंजेस हैं या अलग अलग जो कंपनीज हैं वो इसके साथ मिलकर कोलैबोरेशंस करेंगी, मिलकर पार्टनरशिप्स करेंगी। Many Pi communities are actively organise education and learning about hashtag blockchain and ecological publicity. आप सभी को पता है कोरिया के अंदर भी, नाइजीरिया के अंदर भी और भी बहुत सारी डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर pi network के सेमिनार्स, मीटिंग्स वगैरह होती हैं, जिसके मैं अपडेट्स भी आपको शेयर करता हूं। वहां पे स्पेसिफिकली ब्लॉकचेन एनएफटीज़ के बारे में नॉलेज दी जाती है, एडुकेशन दी जाती है कि एक्चुअली ये काम कैसे करता है, क्योंकि यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है इसके बारे में आप सभी को पता चलना, क्योंकि अगर आपको अच्छे से इसके बारे में पता होगा तभी आप अच्छे से इसके बारे में समझ सकते हो, अच्छा पैसा बना सकते हो। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि ऑफिशियली pi network की तरफ से आ चुका है। यहाँ पे वेरीफाइड अकाउंट आप देख सकते हो। With the Pi block explorer के बारे में यहाँ पे हम देखने वाले हैं। लॉकअप एक्टिविटीज में आप सभी को शो करूंगा, पाई टेस्टनेट के बारे में हम जानेंगे, मैनेज ब्लॉकचेन के बारे में जानेंगे और पाई ट्रांजैक्शन और ब्लॉक्स और एड्रेसेस के बारे में जानेंगे कि अभी हाल फिलहाल के अंदर क्या क्या ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। दोस्तों ये ओपन हो चुका है, इसको आप जाके ऑफिशियल pi की ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हो, block explorer dot mine pi dot com करके है, जैसा कि स्क्रीन के सामने आप सभी को देखने को मिलेगा। यहाँ पे लेटेस्ट ऑपरेशंस वगैरह शो कर रहे हैं कि अभी हाल फिलहाल के अंदर कितनी ट्रांजैक्शंस हो रही हैं और इसका जो लेजर है वो आप सभी इजीली देख पा रहे हो, जैसा कि मैं स्क्रीन पे आप सभी को दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे अकाउंट्स की हम बात करें तो यहाँ पे अकाउंट्स भी आपको देखने को मिलेंगे। ये कुछ ऐसे लिखा गया है, जी डी ई के करके है, जी सी ओ आर करके है, डिफरेंट डिफरेंट है, प्रॉपर नहीं दिखाया जाएगा आपको क्योंकि पर्सनल सबकी डेटा होता है, उसको लीक नहीं किया जाता। और यहाँ पे हम पेमेंट की बात करें तो पॉइंट थ्री थ्री पाई के आसपास की पेमेंट है और यहाँ पे टाइमिंग आप सभी देखो वन वन मिनट हो चुके हैं। और मैं इसको रिफ्रेश वगैरह करूंगा तो ये वापस से जो अभी करंटली चीज़ें चलेंगी उसके बिहाफ पे शो करेगा। जस्ट मैंने अभी रिफ्रेश किया, आठ आठ सेकंड का दिखाया जा रहा है और यहाँ पे बीस पाई के हिसाब से पेमेंट हुई है, वन पाई हुआ है, पॉइंट जीरो वन पाई हुआ है। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आप सभी को ट्रांजैक्शंस देखने को मिलती है और जो लेटेस्ट ट्रांजैक्शंस है वो भी आप सभी को यहाँ पे शो करता है और टाइमिंग वगैरह भी और ब्लॉक्स वगैरह भी शो करता है कितनी अभी ब्लॉक्स चल रही हैं, ठीक है। सारा कुछ आप सभी यहाँ पे देख सकते हो। और मैं इसको और भी करूँगा, जैसे व्यू ऑल पे करूँगा तो यहाँ पे हमें सारी डिटेल्स भी देखने को मिलेगी अच्छी तरीके से और इसको हम नेक्स्ट पेज करके भी जो डिफरेंट डिटेल्स है वो सारी भी देख सकते हैं। ये कहने का मतलब ये है, ये जो चीज़ें आप देख पा रहे हो ये सारा कुछ ब्लॉकचेन काम कर रहा है और इतना फास्ट इसीलिए ये काम कर रहा है क्योंकि इसके ऊपर अच्छा खासा खर्चा किया जाता है, इसके ऊपर सिक्योरिटी पे खर्चा किया जाता है, जिससे कि जितने भी pi network के यूजर्स हैं उनको एक्चुअली पता लग सके कि अभी जो ट्रांजैक्शंस जिसकी हम बात करते हैं, जो ट्रांसपेरेंसी की pi network बात करता है, वो कितना सेफ है और कितना रियल है। तो मैं वापस एक और बार रिफ्रेश कर रहा हूँ और यहाँ पे देखो सात सेकंड पहले की यहाँ पे ट्रांजैक्शन शो कर रही है। यहाँ पे सौ pi के आसपास का ये दिखाया जा रहा है बैलेंस और उसके साथ डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे और भी जो प्राइजेस वगैरह हैं वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope आपको समझ में आया होगा और अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना। आज के इतने, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।